ऑलराइट, तो फिलहाल जो है काफ़ी उतार चढ़ाव हमें देखने को मिल रहा है इंडेक्स स्तरों पे और इस बीच ढेर सारे नतीजे भी आ रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले और हमारे एक्सपर्ट से राय लेने से पहले एक बार IREDA पे हम एक बार आपको बता दें किस तरीके के नतीजे देखने को मिले हैं। आप देखेंगे कि स्टॉक में लगभग 10% की तेज़ी और ऊपरी सर्किट पे IREDA का काउंटर आपको दिखेगा और ये आपको बता ही रहा है कि किस तरीके के दमदार नतीजे रहे हैं इस बार कंपनी की तरफ से। कंपनी की NII में साल दर साल देखें तो लगभग 40% की ग्रोथ देखने को मिली है। वहीं मुनाफे में लगभग 70% की यहाँ पे हमने तेजी देखी है। 336 करोड़ पे कंपनी का मुनाफा रहा है। वहीं प्री प्रोविजन ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो कि हम हर फाइनेंशियल कंपनी में देखते हैं वहां पे करीब 50% की तेजी और साथ ही साथ GNPA का आंकड़ा 2.9% पे, NNPA का आंकड़ा 1.5% पे, इसका हम कंपैरेबल भी आपके सामने लेकर आएंगे। पर जिस तरीके से नंबर्स और ऊपरी सर्किट दिख रहा है, ऐसा लग रहा है कि ज़बरदस्त नतीजे और मार्केट्स को भी बेहद पसंद आ रहा है ये नतीजे। और साथ ही जितने इन्वेस्टर्स हैं, क्योंकि लिस्टिंग के बाद इस काउंटर में एक तरफा हमने रैली देखी है और जितने भी इन्वेस्टर्स इसमें जुड़े हुए हैं उनको अब अच्छा मुनाफा ज़रूर हो रहा होगा। पर IREDA पे चार्ट चेक ले इससे पहले स्वागत करना चाहेंगे हमारे दो खास मेहमानों का और आज हमारे साथ हमारे दो खास मेहमान भी जुड़ चुके हैं। हम स्वागत करेंगे हमारे दोनों खास मेहमानों का, पर उससे पहले आप मार्केट पे अगर देखें तो अच्छा रनअप और कई सारे काउंटर्स जो हैं स्टॉक रिएक्शन भी दे रहे हैं रिजल्ट्स के बैक पे। पर अगर हम एक बार निफ्टी का भी चार्ट चेक ले लें तो वहाँ पे भी एक अच्छी तेज़ी देखने को मिल रही है। निफ्टी बैंक भी कोटक महिंद्रा बैंक के नतीजों के बाद एक अच्छे एक्शन में है और अभी बैंक निफ्टी भी दिन के ऊपरी स्तरों पे ट्रेड कर रहा है। पर अब स्वागत करते हैं हमारे दो खास मेहमानों का। हमारे साथ मिथिलेश पावस्कर जुड़ चुके हैं और साथ ही वैशाली पारेख हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। वैशाली, आपसे जानना चाहेंगे कि कैसे देख रही हैं आप IREDA का काउंटर, क्योंकि नतीजों के बाद देखिए अब ऊपरी सर्किट तो लगा हुआ है, फ्रेश एंट्री के मौके नहीं है, बट इस ऊपरी सर्किट के बाद जिस तरीके का वॉल्यूम देखने को मिला, कौन से लेवल्स ध्यान में रखने चाहिए, इस पे आप बता पाएंगे?
Very good afternoon. Actually, yes, so IREDA काफी समय से एक लाइमलाइट में है, it's doing very well, but मेरा डेटा काफी लिमिटेड है और जिस तरह से आज चल रहा है, I think ये it is ready for a target of 170। और आज जैसे वॉल्यूम पिकअप कई दिनों से हो रहा है और it's maintaining its upward circuit, तो I think ये व्यू पॉजिटिव ही रहेगा एंड टारगेट रहेंगे 170 के।
ठीक है, तो ये राय इस वक्त IREDA पर वैशाली जी की तरफ से आती हुई। चलिए शो में हमारे साथ वैशाली जी के साथ मिथिलेश पावस्कर भी शामिल हैं। मिथिलेश जी गुड आफ्टरनून। और हम आज देख रहे हैं कि फर्टिलाइजर काउंटर में जो है वो तेज़ी नज़र आ रही है और जमकर खरीदारी यहाँ मैंगलोर केमिकल्स, NFL, fact इन सब में नज़र आ रही है। मद्रास फर्टिलाइज़र में भी तेज़ी यहाँ पर नज़र आ रही है। ज़रा फर्टिलाइज़र शेयरों में पर अपनी राय दीजिए, यहाँ कुछ पसंद आ रहा है, यहाँ अगर आपको लग रहा है कि कोई मौका बन रहा है किसी स्टॉक में एंट्री का तो वो भी सजेस्ट कीजिए।
जी, अगर हम लोग देखेंगे मद्रास फर्टिलाइजर में एक अच्छा खासा मोमेंटम अभी चल रहा है। वीकली चार्ट के ऊपर एक अच्छा खासा ब्रेकआउट की तैयारी स्टॉक ने की है, तो इसके साथ आप लॉन्ग चल के करके चल सकते हैं। थोड़ा सा एक बार 122 अगर ये निकाल देता है हम लोग इसमें लॉन्ग करके चलेंगे। 108 रुपए का आपका स्टॉप लॉस होगा। ऊपर में अगर हम लोग बात करेंगे तो तकरीबन 140 से लेके 150 ये लेवल्स का आप टारगेट प्लान करके चल सकते हैं।
ठीक है, तो ये है सलाह फर्टिलाइजर शेयरों पर। लेकिन चलिए अब रुक करते हैं हमारे अगले सेगमेंट का, ट्रेड का चौका। और हमारे साथ इस वक्त दोनों एक्सपर्ट मौजूद हैं। वैशाली, सबसे पहले आपसे जानेंगे इस पर ट्रेड के मौके आप कहाँ पर देख रही हैं?
तो I think एक तो हमने जस्ट सम टाइम बैक देखा GMR airport में एक अच्छे से सपोर्ट के बाद I mean काफी चल चुका है and again it's ready for a new round of momentum. So GMR airport का मेरा एक बाय स्ट्रेटेजी रहेगा for a stop loss of 81 and a target of 86 to 88। और दूसरा है मिड कैप में SH Kelkar, वो भी एक अच्छा सा चार्ट बना है, आज भी एक बुलिश कैंडल बन रही है। So I would say that 170 के स्टॉप लॉस के साथ 190 195।
ओके, तो ये दो काउंटर्स वैशाली की तरफ से आते हुए SH Kelkar, जहाँ पे ज़बरदस्त तेज़ी है, यहाँ पे 190 के टारगेट्स आप ध्यान में रखिए 175 के स्टॉप लॉस के साथ। पर चलिए अब आगे बढ़ेंगे, हमारे एक्सपर्ट से और भी स्टॉक्स और सेक्टर्स के बारे में चर्चा करेंगे। और एक बार मिथिलेश आपसे ICICI bank, okay, आपसे एक बार मिथिलेश आपकी कॉल्स भी लेना चाहेंगे, उससे पहले मैं आपसे ICICI bank भी पूछना चाह रही थी, पर सबसे पहले बताइए कि कौन से स्टॉक्स आपके रेडार पे हैं।
देखो, दो स्टॉक होंगे और दो स्टॉक में मेरा बिकवाली का राय होगा। हीरो मोटोकॉर्प में मुझे लग रहा है कि हायर लेवल के ऊपर अभी ये सस्टेन नहीं हो रहा है, बार बार ये 4400 के सपोर्ट को ब्रेक डाउन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग फ्यूचर्स में बिकवाली करेंगे। 4410 के आसपास अभी ट्रेड कर रहे हैं। 4450 का हम लोग स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे। पहला जो टारगेट होगा वो होगा 4300 का और दूसरा जो टारगेट होगा वो 4200 के आसपास हम लोग प्लान करेंगे। दूसरा जो मेरा काउंटर होगा वो थोड़ा सा कंडीशनल ट्रेड था, एक्चुअली 1235 के आसपास इसमें बिकवाली करनी थी भारत फोर्ज में, लेकिन वहां से थोड़ा सा इसमें डाउनसाइड मोमेंटम अभी देखने को मिल रहा है, 1228 के आसपास चल रहा है। तो अगर आप यहाँ पे शॉर्ट करते हो तो 1240 का आप स्टॉप लॉस बना के चले, क्योंकि ऑलरेडी 7 से 8 रुपए का मूवमेंट डाउनसाइड में उसने दिखा दिया है। तो 1200 रुपए के टारगेट के लिए हम लोग भारत फोर्ज में प्लान कर सकते हैं।
ओके, तो दोनों ही ऑटो स्टॉक्स जिनमें एक अच्छा रनअप भी हम देख चुके हैं, वहाँ पे बिकवाली की सलाह बता रहे हैं और उसके पीछे के तर्क भी मिथिलेश ने बताए। हीरो मोटोकॉर्प और भारत फॉर्ज दोनों में ही आप फ्यूचर्स में सेल कर सकते हैं। पर चलिए अब आगे बढ़ेंगे और मिथिलेश, एक बार मैं आपसे ICICI bank पे भी राय जानना चाहती हूँ, क्योंकि नतीजे आते ही होंगे और उससे पहले किस तरीके का चार्ट चेक यहाँ पे आप देख रहे हैं, क्योंकि कोटक महिंद्रा बैंक नतीजों के बाद और जिस तरीके का प्रदर्शन उसने एसेट क्वालिटी पे किया, एक ज़बरदस्त रनअप हमने वहाँ पे आते हुए देखा। ICICI bank फिलहाल क्या चार्ट्स बता रहे हैं, कौन से लेवल्स ध्यान में रखने चाहिए?
देखो, बैंकिंग में मुझे दो ही बैंक्स पसंद आ रहे थे, एक तो कोटक बैंक और दूसरा ICICI bank. देखो, ICICI bank में अगर हम लोग देखेंगे तो ऊपर में थोड़ा सा रेजिस्टेंस है 1030 के आसपास, इसको निकाल देता है तो 1100 से लेकर 1120 ये लेवल्स भी हमें देखने को मिल सकते हैं। लेकिन लोअर लेवल में एक चीज का ध्यान रखें, 980 ये लेवल ब्रेकडाउन होने के नीचे थोड़ा सा वीकनेस हमें देखने को मिलेगा। तो जिनका भी लॉन्ग साइड का पोजीशन है वो आप एक बार के लिए 980 का स्टॉप लॉस बनाए रखें। 1030 के ऊपर चाहिए तो आप क्वांटिटी ऐड कर सकते हो 1100 से लेके 1120 के टारगेट के लिए।
ठीक है, तो ये नज़रिया फिलहाल ICICI bank पे अहम लक्ष्य आपको बता दिए गए कि इन लेवल्स पर आपको नज़र रखनी है, वो भी आपको बता दिया गया। इन सब के बीच में आज हमने देखा कि रेलवे स्टॉक्स में जो रफ्तार है वो दबाव भरे बाजार में भी जारी रही और आज भी हम देख रहे हैं कि यहाँ पर रफ्तार जारी है। साफ तौर पे RVNL में आज 10% का ऊपरी सर्किट लगा। रेलटेल और इरकॉन में भी बम्पर तेजी कह सकते हैं, 15 से 16% की तेजी नजर आई। वैशाली जी, जरा रेलवे शेयरों पर राय दीजिए। रैली जो है वो रेलवे शेयरों की वो फिलहाल रुक नहीं रही है।
एक्चुअली हम IRFC की बात करें, इरकॉन की बात करें, ये सब मेरे हिसाब से technically they are quite overbought. So well, या तो आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ होल्ड करिए या तो फिर थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग जरूर कर लेना चाहिए, because हर एक टाइम पीरियड में हम देख रहे हैं मंथली में, वीकली में, सब में I think एक वन वे अच्छा सा रनअप आ चुका है। तो जब तक ये रैली चालू है, डिसिप्लिन स्टॉप लॉस के साथ एक होल्ड करते रहिए या तो फिर थोड़ा पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग की मेरी सलाह रहे।
ठीक है, तो ये है सलाह रेलवे स्टॉक्स पर, शानदार तेजी यहाँ पर देखने को मिल रही है। एक और स्टॉक देखिए HUDCO, यहाँ पर भी हम देख रहे हैं पिछले 2-3 दिनों से काफ़ी अच्छी तेज़ी बन रही है HUDCO के स्टॉक में और अभी भी ये स्टॉक करीब 6.5% ऊपर आज भी ये स्टॉक कारोबार कर रहा है। लगातार रिकॉर्ड लेवल्स यहाँ पर भी बन रहा है स्टॉक में। नितिलेश जी, क्या कोई ट्रेड लेना चाहिए मौजूदा स्तर पर या फिर थोड़ा नीचे आने दे अभी स्टॉक को?
नहीं, एक्चुअली इस स्टॉक को थोड़ा सा मैं जिनके पास पोजीशन है उनको होल्ड करने की राय दूंगा, क्योंकि स्टॉक में अगर हम लोग देखेंगे तो मल्टी ईयर जो ब्रेकआउट आया था वो ऑलमोस्ट 95 से आसपास आया था, तो वहां से स्टॉक ऑलमोस्ट डबल हो चुका है। तो अगर किस डीप में मिलता है तो यहाँ पे लिया जा सकता है, लेकिन जिनके पास अभी पोजीशन है वो 160 के स्टॉप लॉस के साथ पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं, लेकिन अभी फ्रेश एंट्री थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए।
तो ये है राय HUDCO पर इस वक्त आती हुई। चलिए बढ़ते हैं आगे।